We are going to start chapter 6, Indian folk dances. So, यहाँ पर आपको कुछ pictures दिख रही होंगी बच्चों, यह है Indian folk dance. और हमें क्या करना है? Can you match these folk dances? क्या आप match कर सकते हो इन folk dances को to the states they belong to? उन states से जिनसे यह belong करती है, right? उससे पहले यहाँ पर एक important information है, जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, कि dances performed in India, जो इंडिया में dances performed किये जाते हैं, are said to have their origin in dances and rituals of the period of the Vedas, which date back to around 1000 BC. 1000 before Christ से भी पहले के यह dances हैं और जो rituals हैं यह बने हुए हैं, जो यह dance perform किये जाते हैं, यह इतने ज्यादा पुराने हैं. तो चलिए हम यह table complete करते हैं, राजस्थान, राजस्थान का famous dance है कच्ची घोडी, राइट, सो आप सभी मेरे साथ राजस्थान के साथ कच्ची घोडी को match करेंगे, राइट, गुजरात, गुजरात का कौन सा है बच्चो, डांडिया, यहाँ पर दिखरा है आपको, तो हम गुजरात के साथ मैच कर देंगे, डांडिया को, ओके, next we have Tamil Nadu, anyone can tell me के Tamil Nadu का कौन सा famous folk dance है? Yes, we have Karagam, Tamil Nadu, ओके, so Karagam is the famous dance, folk dance, folk dance of state Tamil Nadu, आसाम, आसाम का है बीहू, आसाम का folk dance है बीहू, ओडिशा, ओडिशा में आता है शाओ, यह है ओडिशा का folk dance, next we have Punjab, पंजाब में करते हैं हम गिद्दा, ओके, पंजाब में कौन सा होता है बच्चो, गिद्दा, राइट, अब बचे हमारे पास दो states, छतीसगर्ड और उत्तराखन, छतीसगर्ड में होता है dance, कैंडी, अब आपको समझ में आ गया होगा और मैं इसके साथ यहाँ पर लिख भी देती हूँ, जैसे के फर्स्ट राजस्थान तो यहाँ पर हमने नमबर वन लिख दिया, डांडिया इस नमबर टू, गुजरात, तमिल नाडू, कारागम नमबर थ्री, बीहू, नमबर फोर, आप लोग मेरे साथ साथ इसे अपनी बुक में कर सकते हैं, उडिशा, नमबर फाइव, गिद्धा, विल बी नमबर सिक्स, चतिशगर, गैंडी, विल बी नमबर सेवन सेवन सेट, अग एट वन इस उत्तराखंट, राइट, अब आपको पता चल गया के कौन-कौन सी स्टेज के, कौन-कौन से फेमस folk dances हैं, राइट?